उम्मीद करता हूँ सब अच्छे हो गए, घर पे हो गए, सुरक्षित हो गए। गाइज आज का जो वीडियो है ये बीकॉम का पहला कट ऑफ बता रहा हूँ, नेक्स्ट दूसरे सब्जेक्ट का बताऊंगा, तो परेशान ना होइएगा, एक एक करके सभी सब्जेक्ट के कट ऑफ बताते जा रहा हूँ। सबसे पहला आज का जो कई सारे कमेंट बीकॉम से आए हुए हैं, तो पहले बीकॉम का कट ऑफ मैंने डिक्लेयर किया हुआ है, मतलब ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, मतलब ये खुद के चार साल के एक्सपीरियंस के बेसिस पे 2017 से लेके 2021 तक जितना मैंने कॉलेजेस में देखा उसके अकॉर्डिंग मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें मैं बता रहा हूँ, देखो ये जहाँ तक 2017 की बात करूँ तो 2017 में कहा गया था बीकॉम वालों से, यदि आपकी रैंक 226 है तो आपका सिलेक्शन 100% है, यदि 600 रैंक तक के अंदर है तो आप थोड़ा सा इंतज़ार करिए, अभी सीट बचेगी तो आपको बताया जाएगा या आपकी काउंसलिंग होगी, ठीक है। तो ये 2017 में कहा गया था। अब वहीं लेके चलता हूँ तो मैं 2018 में, 2018 में क्या कहा गया था कि आ, आपकी जो रैंक है 274 रैंक है तब तो आप 100% कैंपस में सेलेक्टेड हो, और 600 रैंक है तो आप थोड़ा वेट करो, जैसे ही सीटें बचती जाए बचती जाएंगी तो आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। ये आपका ओपन रैंक है, ठीक है। और नेक्स्ट बात करते हैं ओबीसी रैंक वालों को कितने तक बताया गया था कि आप सेलेक्टेड हो। देखो अगर ओबीसी में किसी भी स्टूडेंट का 122 से लेकर 300 रैंक तक के अंदर है तो उसका 122 रैंक से तक है तो वो 100% सेलेक्टेड है, और 300 रैंक तक है तो वो वेटिंग में रहेगा, मीन्स उसको क्या होगा, चांसेस मिलेंगे लेकिन उसे वेट करना पड़ेगा थोड़ा बहुत। ये 2017 में कहा गया था। वहीं बात कर लेते हैं एससी स्टूडेंट की। एससी स्टूडेंट में क्या कहा गया था कि अगर आपका रैंक चौरानवे रैंक तक के अंदर है तो आप सेलेक्टेड हैं, 200 तो रैंक तक है तो आप थोड़ा सा वेट करिए, जैसे ही सीट बचेगी हम आपको बुला लेंगे। वहीं अगर बात करें करें तो एसटी रैंक की, तो एसटी रैंक में बताया गया था कि यदि आपका 9 रैंक तक के अंदर है तो आप 100% कैंपस में सेलेक्टेड है, आपकी सीट सेफ है। अगर 23 रैंक तक है तो आपको चांसेस मिलेगा। तो इनसे ये होता है 2017 के बारे में तुमने जाना। और वहीं आ जाओ अब 2018 में भी कुछ ऐसे ही कारनामे हुए थे। 2018 में मैंने जनरल का क्या हुआ बता दिया था कि 274 रैंक है तो 100% सेलेक्टेड हो, 600 रैंक तक है तो थोड़ा सा वेट करो, यूनिवर्सिटी बाद में बुलाएगी। वहीं बात करें अगर इनकी ओबीसी रैंक की, तो ओबीसी रैंक में कहा गया था कि अगर आपका 150 रैंक तक है 2018 में तो आप सेलेक्टेड हो, और 400 लोगों को बुलाया गया था, कहा गया था कि आप वेटिंग लिस्ट में बैठे रहो, जैसे ही सीट खाली हो जाएगी आपको बुला देंगे। वहीं अगर बात करें 2000, वहीं बात करें अगर एससी रैंक की, तो एससी रैंक में भी सेम वही कहा गया था कि अगर आपकी 120 रैंक तक है एससी रैंक से तो आप सेलेक्टेड हो, अगर 300 रैंक तक है तो आप इंतज़ार करो। और वहीं एसटी रैंक से बताया गया था कि अगर आपका 9 रैंक है, नौवा नौ रैंक तक हो तो आप सेलेक्टेड हो, और 35 रैंक तक है तो आप वेट करो। ये हो गया 2018 की बात, ठीक है। भैया 2019 का भी बता दो। देखो ये 4 सालों के अंदर 2019 का बता दे रहा हूँ। 2019 में कुछ जानते हो क्या हो गया, यहाँ पे आ गए। पहले क्या होता था, एलयू खुद का अपना एंट्रेंस कराता था और अपने कॉलेज में एडमिशन लेता था।
और 2019 में क्या हुआ, सेंट्रलाइज एडमिशन पॉलिसी लॉन्च हुआ। तो उसमें कहा गया कि एलयू से अफिलिएटेड जितने भी कॉलेजेस हैं वो क्या किए गए, मर्ज कर दिए गए कि अब एक फॉर्म होगा और एक फॉर्म से सारे एलयू के अफिलिएटेड कॉलेज में एडमिशन होगा। सबने एलयू वालों की बात मान ली और सारे कॉलेज इसमें पार्टिसिपेट करने लगे। तो फिर क्या हो गया कि अब यहाँ पे ऑनलाइन काउंसलिंग भी आ गया। 2017-2018 में ऑफलाइन काउंसलिंग होता था और वहीं 2019 में जो था वो अब ऑनलाइन काउंसलिंग आ गया, जैसे अब तुम लोगों का होगा। तो ऑनलाइन काउंसलिंग में बोला गया था भैया यदि आपका रैंक एक है और 1750 रैंक तक के अंदर हो तो आप काउंसलिंग करा लो, ठीक है, आप काउंसलिंग क्या करो, करा लो। और नेक्स्ट बोला गया था कि अगर ओबीसी रैंक आपकी 100 है और 900 रैंक तक है तो काउंसलिंग करा लो। और वहीं जहाँ तक एससी रैंक का बताया गया था कि एससी रैंक में यदि आपकी रैंक एक, एक है और 632 रैंक के अंदर हो तो काउंसलिंग करा लो। वहीं एसटी रैंक से बोला गया था कि आपकी रैंक एक रैंक और 31 रैंक के अंदर हो तो काउंसलिंग करा लो। तो भैया ये 1750 वालों को भी कैंपस मिलेगा नहीं, तो इसमें से क्या होगा, देखो 450 रैंक तक के लोगों को क्या हुआ था, कैंपस मिला था। 450 रैंक से ऊपर वाले जो थे वो जनरल में, उनको क्या मिला था, अफिलिएटेड कॉलेज मिल गया था। वहीं बात करते हैं ओबीसी में, तो ओबीसी में 350 यानी साढ़े तीन सौ रैंक या 400 रैंक, साढ़े तीन सौ रैंक वाले जो थे 2019 में बच्चे ज़्यादा थे, तो वहाँ पे क्या हुआ था, सेम 350 रैंक जिसके भी ओबीसी में थे उनको कैंपस मिल गया था और उससे ज़्यादा वालों को अफिलिएटेड कॉलेज में एडमिशन के लिए दाखिला करना पड़ा था। वहीं एससी रैंक का क्या हुआ था कि एक रैंक से लेके डेढ़ एक सौ दो सौ रैंक तक एससी में गया था, थोड़ा हाई चला गया था पिछली बार उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में, तो उनको 200 रैंक तक क्या हुआ था, कैंपस मिल गया था। बाकी को कहा गया था भैया आप अफिलिएटेड कॉलेज देख लो। एसटी रैंक में एक रैंक से लेके 20 रैंक वालों को कैंपस में एडमिशन मिल गया था, क्योंकि इनमें सीटें ज़्यादा हैं, लोग क्या होता है कम हो जाते हैं। तो 20 रैंक तक वालों को क्या हुआ था, कॉलेज दे दिया गया तब कैंपस। अब वो क्या करने जा रहा हूँ, अब मैं तुम्हारे 2021 का कट ऑफ बताने जा रहा हूँ। डिप्रेस मत होना, बिल्कुल ये मेरे अनुमानित है, 80% चांसेस है कि कट ऑफ कुछ ऐसा ही होने वाला है। अब देखो ओपन रैंक जनरल रैंक जिनके भी एक से लेके 420 रैंक तक के अंदर होंगे उनके एडमिशन। भैया आप यहाँ पे ज़्यादा सीटें क्यों बता रहे हैं, प्रॉब्लम क्या है कि बीकॉम में 80 सीटें बढ़ा दी गई हैं, ठीक है, तो टोटल है 900 सीटें हैं, ठीक है। इसलिए मैं बता रहा हूँ जिसका रैंक ओपन रैंक से एक रैंक से लेके 420 रैंक तक होगा उसका सिलेक्शन कैंपस में 100% हो जाएगा। अफिलिएटेड कॉलेज में भैया कितने रैंक से होगा, तो जिसका रैंक जो होगा 420 के बाद मीन्स 500 से लेके 1600 रैंक तक के अंदर होंगे उनको अफिलिएटेड कॉलेज मिल जाएगा ओपन रैंक से, जनरल रैंक से। ईडब्ल्यूएस कोटा अभी नया आया है तो एक रैंक से लेके 25% तक, 25 रैंक तक जितने भी होंगे ईडब्ल्यूएस कोटा वाले उनको एडमिशन मिल जाएगा। डिफेंस वाले में भी दस पंद्रह पंद्रह लोगों का एडमिशन हो जाता है जनरल रैंक से, इनको कैंपस मिल जाएगा एक से लेके 15 रैंक वालों को। डीपी में मतलब इनको, इन लोगों का क्या होता है, एक से लेके दस रैंक वालों तक को कैंपस मिल जाता है। ये तुम लोगों का क्या है, ये जनरल का कट ऑफ है। भैया अब ओबीसी वालों का भी कट ऑफ बता दो, आओ ओबीसी वालों का भी बता देता हूँ। ओबीसी में क्या है, देखो ओबीसी में यदि तुम्हारा रैंक एक से लेके 350 रैंक तक रहेगा तो तुम 100 परसेंट यहाँ एलयू में एडमिशन लेने के लायक हो, ठीक है। वहीं 400 से लेके 750 रैंक वालों को अफिलिएटेड कॉलेज का रास्ता देखना पड़ सकता है, ठीक है, अगर सीटें नहीं बची तो। वहीं एससी रैंक में एक से लेके यस एक से लेके 200 रैंक वालों तक को मतलब कैंपस में एडमिशन मिलने का चांसेस है अफिलिएटेड कॉलेज में एक से लेके छः सौ। भैया आपने इतना बढ़िया से इतने अच्छे से बता दिए तो क्या करना मुझे, बस वीडियो पे लाइक कर दो और ये मत सोचना कि मतलब ऐसा बताए। देखो मैंने वेटिंग को भी काउंट कर लिया है यहाँ पे, क्योंकि ऐसा मैं चार सालों से देख रहा हूँ। तो इस कैंप टॉप लगभग 80 परसेंट कुछ ऐसा ही कट ऑफ होने वाला है। रैंक देखना जान गए होगे कि तुम्हारा किस में कितना रैंक है, तो उसके अकॉर्डिंग देख लेना। अब आज के बाद से मैं तुम्हें काउंसलिंग पोर्टल पे लॉगिन करना और ये सब बता दिया हूँ, तो वो वीडियो ज़रूर देख लेना, Description बॉक्स में भी डाल दूंगा कि अब तुम्हें आगे क्या करना। अब तो बीकॉम वालों देता हूँ तुम लोगों से विदा, ठीक है। वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट ज़रूर करना और चैनल पे नए आए तो चैनल सब्सक्राइब करके जाना। Thank you so much.